कि दोस्तों धर्मिंद्र मुजीद्र आपकर स्वागत करता है गुज़ाती चेस जोन में जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम अभी क्यारोकान डिफेंस के उपर डिसकस करते हैं मैंने लास्ट वीडियो में के बारे मैंने आपको लंब सम कुछ मूज बताया थे स्टार्टिंग में आज हम डिटेल में देखेंगे हर एक वेरियेशन को तो चलिए सूरू करते हैं सबसे पहले ब्लैक की मेंड मौ नाइट से शिक्स के आप पैनोव आटेक करके खेलेंगे त c6 d4 d5 d5 cd5 then c4 इतने moves common है दोस्तों इसके against ब्लैक क्या-क्या move करता है उसके उपर आपकी game आगे depend है तो c4 के बाद mostly black knight f6 किया है world में आप database में देखोगे ते इतने moves के बाद ज्यादा तर black ने knight f6 खेला है knight c6 भी खेल सकते हैं उसके बारे में हम बारे में discuss करेंगे यहाँ पर knight f6 के सामने आपको reply दिना है knight c3 अब fifth choice black के लिए knight c6 हो सकती है यहाँ फिर e6 भी हो सकती है यहाँ पर पहले हम देखेंगे knight c6 look at this fifth move knight c6 के बाद तूरंद आपको bishop g5 करना है bishop g5 में एक blender move black की और से में बताता हूं जो आपको ध्यान में रखनी है black अगर इतने moves के बाद bishop f5 करता है तो यहाँ होगा double question mark मतलब blunder move यहाँ पर आपको bishop takes f6 capture करना है g takes f6 उसके बाद c takes d5 knight b4 और queen a4 check और यहाँ पर आपको simple black का knight मिल जाएगा check के बदले double attack के साथ होएं तो क्या सिखा इस position में आपको यह खास ध्यान रखना है in this variation if black moves fifth or knight c6 जब knight c6 fifth move में आता है और उसके साथ में black bishop f5 भी खेलता है तो यह एक trap है तो यह trap भी आपको ध्यान में रखने खास चलिए दोस्तों दूसरी position देखते हैं अब हर एक opening में हम detail में हर एक move के move by move discuss करने वाले हैं तो हर एक move by move variation सीखने के लिए मेरी चैनल को जरूर दोस्तों सब्क्राइब करके रखें बैल आइकोन दबाके रखें त्योंकि हर दो दिन में मेरा एक वीडियो अप्लोड होता है तो आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करें e4 c6 d4 d5 cd5 cd5 c4 knight f6 यही main move पे discuss करते हैं knight c3 knight c6 bishop g5 यह हमारे तो pattern move है bishop e6 यहाँ पर एक कई लोग bishop e6 खेलते हैं यह थोड़ी अच्छी भी move है exclamation mark भी है और question भी है मतलब clear नहीं है यहाँ पर यहाँ आपको खेलना है knight f3 d4 pawn को support की जरूरत है dc4 यहाँ फिर से question mark यहाँ simple bishop takes f6 और e takes f6 या फिर g takes f6 दोनों में d5 और winning the piece बहुत ही short trap है बहुत ही short trap शिर्फ में सामने वाला trap में पस सकता है अगर black शुड़ वात में opening mistake करता है और कई लोगों से opening mistake होती है जबकि pano attack के सामने black को अगर preparation नहीं है केलने का तो ऐसे mistake का फाइदा आपको जल ही मिलेगा तो छेले देखते थर्ड गेम e4 c6 d4 d5 e d5 cd5 then c4 knight f6 knight c3 knight c6 bishop j5 qb6 एक नहीं मुव आई यहाँ पे black की 6th मुव हमने change कर दे तो qb6 में क्या होगा qb6 आपका b2 pawn जो hanging है उसे आपको कोई problem नहीं है c2 d5 माल देजिए after queen takes b2 यह बहुत ही बड़ी mistake है simple root c1 knight को support कीजिए after knight b4 black attack करना चाहता है early attack और आपके center pawn पे भी black का attack रहता है knight b4 के सामने आपको खिलना है knight a4 after queen takes a2 bishop c4 अब यहाँ पे आपको black की queen trap करना का देखेगा तो bishop c4 के बाद bishop g4 counter attack करना पड़ेगा black को यहाँ क्योंकि next move में अगर queen a3 only move है और after root c3 simple white window queen तो यहाँ एक move का distance से queen trap होने में इसलिए black को यहाँ खेलना पड़ेगा bishop g5 bg4 के सामने आपको खिलना है knight f3 अब यहाँ अगर bishop takes f3 करता है तो आपको mistake बिलकुल नहीं करनी है queen takes f3 नहीं करना है क्योंकि queen takes a4 होगा आप piece down हो जाएंगे simple g takes f3 और win the queen तो यह शुरुआत की तीन traps आपको दिखाई है एक और traps दिखते है आलेखाइं गैंबिट में opening यही है लेकिन इसमें एक various analysis में आलेखाइं गैंबिट कहा जाता है e4, c6, d4, d5, e5, cd5, c4, knight f6, knight c3, knight c6, bishop g5, d into c4 इसे कहते हैं आलेखाइं गैंबिट 6 में queen b6 नहीं उसके बजाए black ने pawn text pawn कर दिया यहां आपको simple d5 और center knight पे pressure करना है knight e5 एक ही base move दिखती है knight e5 लेकिन इतनी भी अच्छी नहीं है यहां पो knight f3 exchange your knight after knight d3 check bishop takes d3 c takes d3 queen takes d3 black खेलेगा a6 a6 का reason है दोस्तों knight b4 और queen b4 knight b5 queen b5 black allow नहीं करना चाहता है तो a6 जरूर है a6 के बाद simple castle e6 rad1 pressure on queen into d5 bishop takes f6 after queen takes f6 knight takes d5 queen d8 knight sacrifice बहुत ही a6 में क्या होता है queen into f6 rook f e1 check और स्वारी जहां पर कुछ moves mistake हो गई है फिर से देख लेते हैं r a d1 स्वारी आर a d1 आर a d1 करना है गलती से बाइ मिस्टेक रूक f d1 कर दिया मैंने नो प्रोब्लम तो रूक a d1 के बाद e takes d5 bishop takes f6 queen takes f6 knight takes queen d8 और फिर knight f6 यह sacrifice यहां पर simple आप देख सकते हो कि check है और queen takes knight not possible queen d8 checkmate है तो queen takes knight में भी rook e1 check bishop e7 और queen d8 checkmate तो यह थी आलेखाइन गेंबिट में trap जो कैरोकान में पैनाव बोटोनिक एटेक का एक वीरियेशन है उसका opening का नाम तो कैरोकान ही है तो दोस्तों कैरोकान के सामने बहुत सारे player को black white से खिलने में बहुत problem होता है इसलिए मैंने वीडियो बनाया है कि कैरोकान को कैसे defense कर सके आपको कैसे defense कर सके उसके सामने aggressive कैसे मेरी खेली हुई वह game भी देख लेता की game of the day white खेल रहा है e4 और मैं regularly defy खेलता हूं तो scandinian defense की ज्यादा तरह आपको game देखने को मिलेगी edify knight f6 मेरे पहले वाले वीडियो में बहुत सारे scandinian के variation में आपको बता है वहां जाके आप यह variation देख सकते आफ्ट नाइट f6 c4 दोस्तों आपको याद है यह variation का नाम है icelandic gambit जो मैंने already वीडियो बना चुका हूं c4 के सामने e6 उसके बाद d6 bishop e6 then d4 d4 वाला variation भी हमने बनाया है और bb4 jack bishop d2 और bishop text d2 यहाँ queen text d2 force move है और queen e7 discover की trade है यहाँ पर white ने mistake की है bishop d3 खेलके तो bishop text c4 after knight e2 और bishop text d3 queen text d3 knight c6 और short castle long castle अब आप यह position देख सकते काफी खेलने लाएक काफी black की और से बहुत ही मजाएगा खेलने में अब long castle के बाद मैं तो confidence हूँ इस game में रुक d1 और मुझे यहाँ पर d4 जो hanging pawn है center pawn है उसके आसानी से उस pawn को मैं long time के बाद मार सकोंगा रुक h e8 doubling किया है after knight bc3 support किया है knight e4 अब यहाँ पे center हम लेना चाहेंगे तो knight takes e4 queen takes e4 सारे pieces exchange होने के बाद d4 pawn को कौन बचाएगा आप देख सकते कोई support नहीं आएगा d5 के बाद simple rook takes e2 simple है exchange after d takes e6 rook takes d1 check rook into d1 rook into b2 और simple winning the pawn after c into b7 king into b7 अब simple आप देख सकते हो कि black एक pawn down था उसके बदले black अब pawn up हो चुका है g3 rook takes e2 इसमें end game बहुत ही देखने लायक हो की rook d7 मैंने 7th rank के सारे pawn sacrifice कर दिया क्योंकि मैं early queen बनाने में मानता हूं तो यहाँ पर a5 rook f7 a4 rook takes d7 a3 अब सिर्फ दो मूँग की दूरी पर queen बनेगी rook d7 after rook b2 rook d1 a2 rook a1 और rook b1 check rook takes b1 end to b1 queen और white resign simple winning game तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे game भी आपको देखने को मिलेगी तो वीडियो से चैनल से चुड़े रहिए subscribe जरूर कीजिए like कीजिए अगर आपको कोई भी mistake लगते है कोई change करना चाहते है मेरे mood में तो आप मुझे comment box में जरूर लिख के दिजिए thank you जय है जय गुजात